व्यूवर्स अस्सलाम उलेकुम तवा चिकन रेसिपी प्लीस मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चना को सब्सक्राइब करें तवा चिकन के लिए आधा किलो पूर्लेश चिकन लेने फिर इसमें हजबे जायका नमक पिसी हुई लाल मिर्च हल्दी पिसा हुआ गरम मसाला हजबा जायका एट करें फिर इसमें साबुद धनिया और जीरा तवे पे भून के कोट लें वो भी एट करें एक चमच लहसन अद्रक का पेस्ट और दो से तीन चमच दही के एट करने के बाद इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें और इस चिकन को एक घंटे के लिए रख दें फिर इसके बाद एक पैन लें और इसमें बहुत कम ओईल एट करें और ये चिकन एट करें अब इस चिकन को कवर करके दस मिन के लिए रख दें हलकी आज पर दस मिन के बाद चिकन चेक करते हैं अभी पकना शुरू हो गई है इसको अच्छी तरह उपर नीचे मिक्स करके अब इस चिकन को दुबारा दस मिन के लिए रख दें अब हमारी चिकन ना तकरीबन गल गई है अब इसके लिए तकरीबन आधी प्याली दही लें और उसमें चिकन तिका मसाला एट करें लैसन अध्रक का पेस्ट थोड़ा सा नमक और पिसी हुई लाल मिर्च एट करने के बाद इस दही को अच्छी तरह मिक्स कर लें फिर दही को मिक्स करने के बाद इस चिकन के उपर एट करें इस चिकन पर यह सारी दही एट करने के बाद इसे मिक्स कर लें और तकरीबन 10-15 मिंट के लिए कवर करके रख दें 10-15 मिंट कवर करने के बाद जब इसको खोला है तो चिकन तयार है